सचिन पाइलट ने किया बड़ा एलान क्या सीयम अशोक गहलोत के खिलाफ करने वाले हैं आरपार की लड़ाई क्या है पाइलट की जन संघर्ष यात्रा जन संघर्ष पद यात्रा 11 मैं को मैं अजमेर से शुरू करूँगा और हम जैपूर आएंगे लगबग पांच दिन का समय इस यात्रा में लगेगा जैसे मैंने कहा यह यात्रा किसी के विरोध में ना होकर करप्शन के विरोध में है नौजवानों के पक्ष में है जो तमाम जनता में आज मुद्दे हैं जो इन इशूस को लेकर हम राजनीत करते हैं इशू पर मैं हमेशे अपनी बात रखता आया हूँ उनके बीच जाकर उनकी बात सुनकर उनकी आवाज बनने के हम लोग कोशिश करेंगे ये बड़ा एलान राजस्थान कॉंग्रेस के दिगज नेता सचिन पाइलट का है मंगलवार को जैपूर में प्रेस कॉंफरेंस में सचिन पाइलट ने राजस्थान के मुख मंतरी अशोक गहलोत पर खूब जुबानी तीर छोड़े इसके साथ ही एक ग्यारा मई से जन संघर्ष यात्रा निकालने की घोशना कर दी इसके पहले सचिन पाइलट ने जैपूर में सिंधिया सरकार में हुए भरष्टाचार की जांच के लिए अंसन भी किया था अब सचिन पाइलट ने 11 मई से अजमेर से अपने नित्रितुम्मे जन संघर्ष यात्रा निकालने की बात कही है उनकी यात्रा 125 किलोमेटर की होगी जो अजमेर से निकल कर पाँच दिनों में राजधानी जैपूर पहुँचेगी मैं ज्याना तारिक को परसो अजमेर में अजमेर से एक यात्रा निकालूँगा जनता के बीच जाकर जनता की अवाज सुनेंगे जनता के मुद्दों को उठाएंगे और यसा मैंने शुरू में कहा जनता जनारदन है तो जनता के बीच जाना हम सब का दायतों बनता है और जो करप्शन के इशूज हैं जो नौजमानों के इशूज हैं जो पेपर लीक और पेपर कैंसिल के और नौजमानों के हितों से जुड़े मुद्वे हैं उनको उठाकर मैं एक जन संघर्ष यात्रा निकालने जा रहा हूँ जो ग्याना तारिकों शुरू होगी अजमेर से और जैपूर के तरफ हम लोग आएंगे लगबाग 125 किलोमेटर के यात्रा है जन संघर्ष जात्रा लोगों के हितों के लिए करप्शन के खिलाफ नौजमानों के संघरक्षन के लिए उनकी आवाज को हम सुरेंगे उनकी आवाज को बुलंद करेंगे सचिन पाइलट के इस एलान से उनके और मुखमंतरी अशोक गहलोत के बीच खिचतान बढ़ने के कयास लगने लगे है सचिन पाइलट ने प्रेस कॉनफरेंस में अशोक गहलोत का नाम सीधे सीधे नहीं लिया लेकिन उन्होंने कई बार अशो गहलोत का जिक्र जरूर किया। सचिन पाइलट ने ये भी कहा कि सही फैसले तब लिये जाएंगे जब जनता का पूरा साथ होगा। उनकी बातों को सुना जाएगा। सचिन पाइलट ने 25 अगस 2022 को हुई बिधायक दल की बैठक में सीयम गहलोत के खेमे के बिधायकों की अनुपस्तिती पर भी सवाल उठाए। सचिन पाइलट ने बिधायकों की गयर हाजरी को अनुशाशन हिंता करार दिया। इन सब के बिच सचिन पाइलट ने एलान कर दिय है कि 11 माई को अज मेर से जन संगर्श यातरा की शुरुवात की जाएगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया हिंदी के साथ।